नमस्कार, मेरा नाम है नील, Drishti IAS के EDITORIAL Analysis में आज आपका फिर से स्वागत है। आज का संपादकीय The Hindu अखबार से लिखा है आर के राघवन साहब ने, जो CBI के भूतपूर्व डायरेक्टर रहे हैं, आजकल जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं। CBI के भूतपूर्व डायरेक्टर का ये लेख उस कंटेक्स्ट में इंपॉर्टेंट हो जाता है जिस कंटेक्स्ट में हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने, यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने एक बात कही। क्या कही उन्होंने बात? बात उन्होंने ये कही कि एक तोता है जो पिंजरे में कैद है, इशारा CBI की तरफ था, उसको आज़ाद करने का समय आ गया है, हमें देखना पड़ेगा कि उसको कैसे आज़ाद किया जाए। इस तरह की उन्होंने कुछ और बातें भी कही। जब भी ये तंज कसा जाता है कि एक पिंजरे में है तोता जो कैद है, तो इसको लोग अलग-अलग तरीके से लेते हैं। राघवन साहब ने किस तरीके से लिया है उसकी हम चर्चा करेंगे। हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है? GS PAPER 2 के लिहाज से तो ये महत्वपूर्ण है ही, पेपर 3 के लिहाज से, इंटरनल सिक्योरिटी के लिहाज से कुछ बातें CBI के बारे में जानना जरूरी है, इस लिहाज से भी महत्वपूर्ण है। कुछ एथिक्स की बातें जो राघवन साहब कहे हैं इस पूरे संपादकीय में, वो GS PAPER 4 के लिहाज से महत्वपूर्ण है। प्रीलिम्स के लिहाज से जो बातें महत्वपूर्ण हैं वो संपादकीय में कही तो नहीं गई, लेकिन हम आपको बता देते हैं। CBI central bureau of investigation के नाम से जिसको हम जानते हैं, उसकी स्थापना अंग्रेजों ने की थी। द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था, वॉर डिपार्टमेंट बनाया गया और जैसा कि युद्धों के समय अक्सर होता है, भ्रष्टाचार बहुत बढ़ गया। वॉर डिपार्टमेंट की लेन देन में भ्रष्टाचार को रोकने के लिए एक स्पेशल डिपार्टमेंट बनाया गया। उस डिपार्टमेंट का नाम तब CBI नहीं था। 1941 से चलते चलते ये बात भारत की आज़ादी की सुगबुगाहट जब होने लगी तो 1946 तक बात आ गई। तब दिल्ली स्पेशल पुलिस एस्टेब्लिशमेंट करके इस डिपार्टमेंट का नाम बना। तब भी इसका मेन काम यही था कि सरदार पटेल का मानना था कि कई रियासतें जो हैं, प्रिंसली स्टेट्स जो हैं, वो भारत के यूनियन को ज्वाइन किए हैं, लेकिन उनके अंदर बहुत भ्रष्टाचार है। उस भ्रष्टाचार पर लगाम लगाने के लिए CBI को दायित्व सौंपा गया। अंततः 1963 में आकर होम मिनिस्ट्री के एक सर्कुलर द्वारा, एक नोटिस द्वारा वो बहुचर्चित नाम इस विभाग को मिला जिसके नाम से आज हम इसको जानते हैं, central bureau of investigation. Report करता है ये डीओपीटी को, department of personnel and training को। तो ये हो गई उसके बारे में वो बातें जो एग्जाम के लिहाज से भी महत्वपूर्ण हैं, एक नागरिक के तौर पे हमें मालूम भी होनी चाहिए। अब हम ब्रॉड एनालिसिस में ही संपादकीय को समझ लेंगे, क्योंकि बहुत गहराई लायक इसमें कुछ है नहीं। जो महत्वपूर्ण बातें हैं वो मैं आपको बताता चलूंगा। तो हाल ही में राघवन साहब शुरू करते हैं कि हाल ही में सीवी रमन्ना साहब ने कुछ बातें बोली CBI के बारे में डीपी कोहली मेमोरियल टॉक देते हुए। डीपी कोहली साहब का साहब का नाम भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि उन्नीस जिसकी चर्चा हमने जस्ट की, जब इसका CBI नाम पड़ा तो उसके पहले डायरेक्टर उस बॉडी के, जिसको आज हम CBI के नाम से जानते हैं, उसके पहले डायरेक्टर डीपी कोहली साहब ही थे। बहुत ईमानदार अफसर माने जाते थे और इस संस्थान की सही मायनों में नींव इन्होंने डाली। तो उसी मेमोरियल लेक्चर में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने तमाम कड़े शब्दों में CBI की एक प्रकार से लालत मनानत की। उन्होंने कहा कि क्रिटिकल तरीके से कहा कि CBI के फंक्शनिंग में कई समस्याएं हैं और इससे मुंह नहीं चुराया जा सकता है। तो देश के जब जुडिशरी का सर्वोच्च व्यक्ति ये बोलता है तो इसका असर पड़ना लाजिम है। किस तरह का असर? संपादकीय आगे कहता है कि जुडिशरी की जो गेज है, जुडिशरी की जो नज़र है, निगाह है, वो रहे, ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि लेक्चर में कोई भी ऐसी बात नहीं कही गई जो नई है या जो लोगों को मालूम नहीं है। लेक्चर में तो यही कहा गया कि भाई पॉलिटिकल बॉसेस का या एग्जीक्यूटिव का दखल जो है वो CBI की कार्यप्रणाली में होना अच्छी बात नहीं है। इसी चलते एक बार सुप्रीम कोर्ट ने वो तल्ख टिप्पणी की थी, जो तल्ख टिप्पणी आज CBI से चिपक कर रह गई है कि वो पिंजरे में कैद एक तोता है। तो कोई नई बात नहीं हुई। इस बात को लेकर भी संपादकीय कहता है कि पॉलिटिकल इंटरफेरेंस सेंसिटिव इन्वेस्टिगेशन में राजनीतिक हस्तक्षेप एक आम बात के तौर पर मान लिया गया है। यह भी माना गया है कि ये तमाम जो अनएथिकल प्रेशर होते हैं, अगर अफसर इन प्रेशर्स के सामने झुक जाते हैं तो ऐसी संस्थाओं के ऊपर जो लोगों की आस्था है वो आस्था टूटती है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने यह भी कहा कि अफसरों को इस बात के लिए तैयार रहना चाहिए कि वो कोई ऐसा काम अगर कर रहे हैं जब वो अनएथिकल प्रेशर्स के सामने झुक रहे हैं तो उनके करियर पर बुरा प्रभाव पड़ेगा। आज वो किसी के भी सामने झुक जाएं, उनका करियर तो लंबा है, इस बात को भी उनको ध्यान में रखना चाहिए। ये बात भी सच है कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट्स ने अलग-अलग समय पर कई इन्वेस्टिगेटर्स को, CBI के अफसरों को बहुत फटकार लगाई है और उम्मीद की है कि इन्वेस्टिगेशन को इम्पार्शियल रखा जाए। उसके बाद संपादकीय आगे बढ़ता है, कहता है कि इससे पहले सुप्रीम कोर्ट के एक दूसरे जज ने उन्नीस सौ संतानवे जे एस वर्मा साहब ने CBI के डायरेक्टर को हवाला केस में बहुत डांट लगाई थी। हवाला केस एक बड़ा केस था, उसके डिटेल में हम नहीं जाएंगे, लेकिन इस केस में देश के तमाम बड़े उद्योगपतियों से लेकर देश के तमाम बड़े नेताओं तक का नाम था। पैसा की हेराफेरी, मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप था। उस आरोप में क्योंकि बहुत बड़े लोग शामिल थे, जे एस वर्मा साहब ने कहा CBI डायरेक्टर को डांट लगाते हुए कि आप जिस तरह का बर्ताव कर रहे हैं, आप केस को लंबा खींचना चाह रहे हैं, और वो बर्ताव अपने आप में दूसरे अफसरों को इशारा है कि वो इन्वेस्टिगेशन को सुस्त रखें। उस डांट की चर्चा हम क्यों कर रहे हैं? डांटें तो पड़ती रहती हैं। चर्चा हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उस डांट में सुप्रीम कोर्ट के जज साहब ने कुछ तमाम सुझाव दिए जो अंततः सुझाव लागू भी हुए। उदाहरण के तौर पर ये बात आई कि CBI डायरेक्टर को जो चुना जाता है उसके लिए एक प्रॉपर कमेटी हो। इंटरेस्टिंग बात है कि आज उस कमेटी में, तीन सदस्यीय कमेटी में प्रधानमंत्री होते हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन होते हैं और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया या उनके द्वारा अपॉइंटेड कोई सुप्रीम कोर्ट का दूसरा जज भी होता है। तो ये तीन लोगों की कमेटी चुनती है। एक और सुझाव उस समय आया जो अंततः लागू हुआ। सुझाव क्या था कि कम से कम दो साल का कार्यकाल हर CBI डायरेक्टर को दिया जाए, ताकि कम से कम ये संदेह ना रहे कि CBI डायरेक्टर को कभी भी उसके पद से हटाया जा सकता है, कम से कम ये डर संवैधानिक रूप से हटाया जा सके। ये सुझाव भी अंततः लागू हुआ। उसके बाद संपादकीय आगे बढ़ता है कि एक ये कहना तो खैर दूर की कौड़ी होगी कि इन सुझावों ने CBI को पूरी तरह से बदल दिया है, ए पॉलिटिकल या अराजनीतिक या गैर राजनीतिक संस्था में कन्वर्ट कर दिया है, ऑब्जेक्टिव बॉडी में, वस्तुनिष्ठ होकर इन्वेस्टिगेशन कर सकने वाली बॉडी में कन्वर्ट कर दिया है। ये सब कहना दूर की बात होगी। भले ही कई ऐसी इन्वेस्टिगेशंस हुई जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने इन्वेस्टिगेशन को अपने अधीन रखा कि हमारी निगरानी में ये इन्वेस्टिगेशन होगी, और उसके चलते वो इन्वेस्टिगेशंस बहुत बेहतर तरीके से हुई, उन पर दबाव नहीं पड़ने दिया गया। इस बात को भी ध्यान रखा जाना चाहिए कि दबाव वाले जो केसेस हैं, CBI का टोटल वर्कलोड जो है उसमें से पॉलिटिकली सेंसिटिव केसेस मात्र दस प्रतिशत ही होते हैं। तो नब्बे प्रतिशत केसेस में CBI से ये आम तौर पर माना जाता है कि उनका कार्य अच्छा होता है क्योंकि उन पर कोई पॉलिटिकल दबाव नहीं होता है। ये भी बात माननी होगी कि सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन में देश के सबसे ब्राइट आईपीएस ऑफिसर्स ज्वाइन करते हैं, मतलब ज्वाइन तो वो आईपीएस को करते हैं, डेपुटेशन में जब वो CBI पे जाते हैं तो अक्सर वही लोग जा पाते हैं या जाते हैं जो कि सबसे ब्राइट ऑफिसर्स माने जाते हैं, और उनसे ये आशा भी की जाती है कि महज किसी डायरेक्टर के दबाव में या किसी नेता के कह देने पे वो अपनी इन्वेस्टिगेशन को खराब नहीं करेंगे, क्योंकि इसका असर उनके लंबे और ब्राइट करियर पर भी तो पड़ेगा। लेकिन इसके लिए महत्वपूर्ण क्या है? महत्वपूर्ण ये है कि इस संस्था को, और यहाँ पर ये बात जीएस पेपर फोर एथिक्स के लिहाज से भी महत्वपूर्ण हो जाती है, कि उस संस्था के लीडर का ये दायित्व है कि वो अपने सबॉर्डिनेट्स को, अपनी संस्थान को या अपने संस्थान की टीम को ये विश्वास दिलाए कि अगर कोई समस्या हुई तो सबसे आगे वो खड़ा है। ऐसा नहीं है कि वो अपने सबॉर्डिनेट की बलि दे देगा किसी पॉलिटिकल हैवीवेट के सामने, क्योंकि जब लीडरशिप को भी तमाम सहूलियतें मिली हुई हैं, दो साल का कार्यकाल मिला हुआ है, चुनने और हटाने के लिए कमेटी बैठी हुई है, तो फिर उससे आशा की जाती है कि उसके अंदर वो ईमानदारी होगी, उसके अंदर वो ताकत होगी कि वो आने वाले दबावों का सामना अपने सबॉर्डिनेट से पहले वो खुद कर सके। लेकिन हाल के वर्षों में दो डायरेक्टर्स, नाम नहीं लिया गया है, आप अंदाजा लगा लीजिए कौन रहे होंगे, दो डायरेक्टर्स पर ये बड़े आरोप लगे, गंभीर आरोप लगे कि उन्होंने कई इन्वेस्टिगेशंस को राजनीतिक दबाव के अंतर्गत कमजोर करने की या लीक से हटाने की कोशिश की।
तो अपना अनुभव बताते हुए राघवन साहब कहते हैं कि देखिए, CBI डायरेक्टर पर अब अगर कोई दबाव पड़ भी रहा है तो वो प्रधानमंत्री के पास सीधे जा सकता है और 90 से 99 प्रतिशत तक केसेस में अगर कोई मंत्री भी दबाव डाल रहा है और CBI डायरेक्टर के पास ये हिम्मत है कि वो प्राइम मिनिस्टर के सामने अपनी बातें निडर होकर बोल सके, बता सके कि उसको क्या-क्या समस्याएं आ रही हैं इस तरह के दबावों से, तो 99 प्रतिशत तक केसेस में ये दबाव काम नहीं करते। लेकिन अक्सर जो डायरेक्टर के पद पर बैठे व्यक्ति होते हैं, अक्सर ना सही तो कई बार उनके सामने ये या उनके अंदर ये जीवट नहीं आ पाता कि वो देश के शीर्ष अथॉरिटी से, डी फैक्टो मैनेजर से ये बातें कर सकें कि हमें ये समस्याएं आ रही हैं, उसका समाधान हमें आपके स्तर पर चाहिए होगा। इसके बाद संपादकीय कहता है कि बहुत ज़रूरी ये भी है कि जो CBI की कई सफलताएं रही हैं, एक मुख्यमंत्री बिहार के इससे पहले जेल में रहे हैं, नाम फिर से नहीं लिखा गया, इशारा साफ है। इसके अलावा महाराष्ट्र के एक होम मिनिस्टर रहे हैं भूतपूर्व, उन पर भी शिकंजा कसा गया। तो ये बातें भी ध्यान में रखनी चाहिए कि CBI ने कई बार बहुत अच्छे से भी काम किया है, बड़ी मछलियां जिनको कहा जाता है, बिग फिशेस, उनको भी कैच किया है। एट द सेम टाइम ये भी ध्यान रखा जाना चाहिए कि इस तरह के मामलों में या इस तरह के बड़े मामलों में कोर्ट को भी कड़ा रुख अख्तियार करके रखने की ज़रूरत है। कोर्ट को अगर संविधान का निगहबान बनाया गया है तो उस निगहबानी को पूरी संजीदगी से करने का काम कोर्ट का है, इस बात को भी ध्यान रखा जाना चाहिए। तो अंत में बढ़ते हुए संपादकीय आता है उस बात पर कि सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया साहब हैं, उन्होंने एक सॉल्यूशन सुझाया। जो समस्याएं सुझाई उनके साथ राघवन साहब सहमत हैं कि ये समस्याएं हैं। वो इस बात से भी सहमत हैं कि इन समस्याओं का समाधान होना चाहिए। पॉलिटिकल इंटरफेरेंस, करप्शन और नेताओं का इन्फ्लुएंस, ये सब बातें हैं, इनका समाधान होना चाहिए। जो सुझाव सुझाया रमन्ना साहब ने, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने, सुझाव था कि एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन हो, एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन हो जिसके अंतर्गत CBI, ईडी, तमाम दूसरी संस्थाएं आ जाएं और वो बड़ी संस्था कोऑर्डिनेट कर सके, वो बड़ी संस्था इंडिपेंडेंट तरीके से काम करे। राघवन साहब इससे सहमत नहीं हैं। क्या वो मतलब बेसिकली एक कहावत है कि आप उन्हीं समस्याओं को टैकल कीजिए जिनका सॉल्यूशन आपके पास है, समस्या के समाधान में आप नई समस्याओं को जन्म मत दीजिए। अगर समझ नहीं आई है बात तो देखते हैं राघवन साहब क्या कह रहे हैं। राघवन साहब कह रहे हैं कि जब आप अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन बना देंगे तो जरूरी नहीं है कि उससे समस्याएं सुलझ जाएं, बल्कि नई समस्याएं जैसे टर्फ वॉर्स, ईगो क्लैश, अलग अलग संस्थाएं जब एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम करेंगी तो इस बात को लेकर भी अक्सर उहापोह की स्थिति रहेगी कि ये मामला किस बॉडी को मिलना चाहिए, ये हाई प्रोफाइल मामला था तो हमको क्यों नहीं मिला, दूसरी बॉडी को क्यों मिल गया, या दो बॉडीज अगर साथ में काम कर रही होंगी तो उनके काम करने के तरीकों को लेकर समस्याएं हो सकती हैं। जो राजनीतिक स्वार्थ या निहित स्वार्थ या न्यस्त स्वार्थ अपने हितों को साधना चाहते हैं वो केवल किसी एक बॉडी पर ध्यान देंगे और उसके द्वारा डिस्टर्बेंस क्रिएट कर देंगे इन्वेस्टिगेशन में, और एक बार अगर इन्वेस्टिगेशन डीरेल हो जाती है तो अंततः न्याय उस मामले में नहीं हो पाता है। तो नई समस्या पैदा करने की बजाय राघवन साहब क्या इलाज सुझा रहे हैं, उनका समाधान है कि हमें फोकस करना चाहिए कि इस शीर्ष संस्थान में वो कौन लोग हैं जो इस संस्थान को बुरा नाम दे रहे हैं, उनकी रिपोर्ट पर जो उनकी कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट होती है, क्योंकि अक्सर ये लोगों को मालूम होता है कि भ्रष्टाचार कौन कर रहा है, लोगों को मालूम होता है कि दबाव में कौन झुक रहा है। अगर मालूम होता ही है तो उस समस्या को सुलझाने पर ध्यान दिया जाए, ध्यान दिया जाए कि कौन से अफसर हैं जो कमज़ोर हैं, कौन से ऐसे लोग हैं जो लीडरशिप पोजीशन के लायक नहीं हैं, और ऐसी प्रक्रियाएं बनाई जाएं, प्रोफेशनली इनोवेटिव, प्रोफेशनली प्रोफेशनल स्तर पर नवाचार किए जाएं, ऐसे संस्थान, ऐसे इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म तय किए जाएं जिसके द्वारा ये स्थापित हो सके कि CBI देश की सर्वोच्च संस्था बने रहना इन्वेस्टिगेशन के क्षेत्र में डिजर्व करती है, और राघवन साहब का मानना है कि वो डिजर्व करती है। तो ये था आज का संपादकीय। मिलते हैं कल एक नए संपादकीय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।